वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब ना दोस्ती का मतलब पता था और ना मतलब की दोस्ती हुआ करती थी वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब फ्रेंशिप मैसेज से फोन नहीं, फ्रेंशिप बैंड से हाथ बरा हुआ करता था जब दोस्ती साबित करने के लिए बड़ी-बड़ी बाते नहीं किया करते थे बस शॉकलेट का शेयर करना ही बहुत बड़ा चीज हुआ करता था वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब दोस्ती रंग रूप, जाज धरम और पैसो से नहीं तोला जाता था जब हर दिन ही दोस्ती का हुआ करता था वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब एक रूपए में सारा दिन था दुश्मिन तो थे ही नहीं, बस हर तरफ दोस्तों का संग था वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब हमारी दुनिया मा से ही शुरू और मा पे ही खतम होती थी पर समय सब के पास होता था वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब स्कूल लंच में हम लोग साथ मिल कर लंच किया करते थे उसका लंच उसके पास और मेरा लंच पता नहीं कित के पास वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब किसी दोसको टीचर की पनिश्मेंट मिलती थी तो सोचते थे कि ऐसे हम लोग भी उसके साथ बाहर खड़े हो जाए जब पनिश्मेंट भी अच्छी लगती थी वो भी क्या दिन हुआ करते थे जब पापा की एक छोटी सी डार्ट पे भी सहम जाते थे पर जब हमें रोता हुआ देखकर पापा अपने हाथ में चॉकलेट लेकर मनाने आते थे तो वो डार्ट भी चॉकलेट के ही तरह मीठी लगने लगती थी ये उन दिरों की बात है जब टीचर के एपसंट होने से लेकर कागस के एरोपलेन उडाने तक ये छोटी-छोटी इस चीज़ें बहुत खुशी दे जाती थी कभी भगवान ने पूछा अगर मुझसे कि क्या है मेरी क्वाहिश तो कह देंगे हम कि हमें हमारा बच्पन लटा दो सारे पुराने दोस्तों को सिर से मिला दो हमें हमारा बच्पन लटा दो